तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर और इस वीडियो में हम बात करेंगे CUCET 2022 के बारे में और यह बताने की कोशिश करेंगे कि इसका एग्ज़ाम कब कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है, और इसकी रजिस्ट्रेशन डेट्स क्या होगी इसके बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सब लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, थंबनेल में साफ-साफ लिखा है कि CUCET 2022 जो है वो जून और जुलाई में हो सकता है, ठीक है। तो सवाल ये उठता है कि किस बेस पर मैं ये बोल दे रहा हूँ, क्या मैं ये पूरी जानकारी फर्जी बता रहा हूँ? नहीं। देखिए, CUCET की जो भी जानकारी होती है वो आ, भारत के एक बहुत प्रतिष्ठित समाचार मतलब कि जो आ, मतलब कि समाचार पत्र है जिसे हम न्यूज़पेपर कहते हैं, उसमें छपता है और उस न्यूज़पेपर का नाम है टाइम्स ऑफ इंडिया। तो आप सभी लोग टाइम्स ऑफ इंडिया के पेज पर जाकर बाद में देख भी सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, टाइम्स ऑफ इंडिया के पेज पर एक यहाँ पर आर्टिकल छपा था चार फरवरी 2022 को, ठीक है, जिसमें साफ-साफ लिखा है first entrance test for all central universities admission in June July, ठीक है। तो जून और जुलाई में यहाँ से इस बात को पढ़ने से तो पता चल जाता है कि जून और जुलाई में जो है एग्जाम्स कंडक्ट होंगे। कुछ और बातों को जानने के बाद ये जानते हैं कि इसका रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा। देखिए, यहाँ पर जो ये टाइम्स ऑफ इंडिया का पेपर है इसमें लिखा है the first central university common entrance test CUCET, मतलब जो ये CUCET पहली बार आयोजित हो रहा है for admission to 42 central university will be held in 13 language between June and July. मतलब CUCET जो होने वाला है वो 42 यूनिवर्सिटी के लिए होगा, मतलब कि भारतवर्ष के 42 जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उसके लिए होगा, और ये आपका 13 लैंग्वेजेस में कराया जाएगा, मतलब 13 भाषाओं में इसका पेपर कराया जाएगा। मुख्य रूप से इसकी जो भाषाएं होंगी जिसमें ज़्यादातर मतलब स्टूडेंट मतलब कि फॉर्म मतलब कि एग्जाम्स देंगे वो होगी हिंदी और इंग्लिश मतलब की लैंग्वेज, उसके अलावा और भी भाषाएं इसमें शामिल हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि यदि इसका जो एग्ज़ाम है कि जून और जुलाई में होने वाला है तो रजिस्ट्रेशन इसका कब से स्टार्ट होगा। तो आप सभी को पता है जितने भी एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, चूंकि ये तो पहली बार हो रहा है तो इसके बारे में कोई कुछ भी आइडिया लगा सकता है। जितने भी पहले जितने भी एंट्रेंस एग्जाम हुए हैं उनमें आपके एग्जाम्स जो होता है और जो रजिस्ट्रेशन डेट होती है उसके बीच में तकरीबन एक महीने का समय तो कम से कम दिया ही जाता है, ठीक है, कम से कम। तो यदि जून से हम एक महीना पीछे जाते हैं तो मई आता है, ठीक है। तो ये मान के चलिए कि मई के पहले वीक में यदि जून में परीक्षा होती तो मई के पहले वीक में, और अगर जुलाई में परीक्षा जाती है तो मई के लास्ट वीक में जो है इसके फॉर्म जो हैं फिलअप करने स्टार्ट हो जाएंगे या इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑफिशियली जो भी न्यूज़ मिल, मिलेगा आप सभी को टाइम्स ऑफ इंडिया के आर्टिकल में ही मिलेगा, या फिर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए रहिए, जो भी न्यूज़ आएगी मैं आप सभी को बताता रहूँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।